बजलते मोसा में परिशानिया भी अलग होती हैं हाला कि गर्मे में तुचा का ख्याल रखने के लिए हमारे पास कई सारे उपाए हैं मगर तुचा के अलावा कई ऐसे पार्ट हैं जिरका ख्याल गर्मे में रखना बहुत ही आवश्यक है जिसमें बाल सत ज़्यादा जरूरी है चिलचिलाती गर्मी और हानिकार्यक युवी केर ने आपके बालों की नमी को छेन देती है और उन्हें रूखा और बेजान बना देती है जब बाल रूखे और बेजान हो जाते हैं तो लड़किया परिशान हो जाती है और उन्हें healthy बढ़ाने के लिए तरह तरह की chemical ल्यूक्ट चीजों का पर्योग करती है हाला कि रूखे और बेजान बालों को healthy बढ़ाने के लिए कुछ वक्त का इंतजार करना होगा यही नहीं गर्मे में अपने बालों को healthy रखने के तरीक अपर खास ध्यान देना होगा चिलचिलाती गर्मे में आपके बाल खराब ना हो इसके लिए आप चाहे तो इन tips को follow कर सकती है इन उपायों के जरी आप अपने damage बालों को बालों को damage होने से रोक सकती है ड्राइ शेंपो को करें इस्तेमाल गर्मे में आपका स्कैल्प चिपचिपा ने जराएगा इसका मतलब या नहीं कि आप रोजाना अपने बालों को धोना शुरू कर दे रोजाना बाल धोने से आपके बाल और भी फ्रीजी हो सकते है अगर आपको किसी पार्टी में जाना है लेकिन बालों को एक दिन पहले wash किया है और दुवारा उसे दोना नहीं चाहती तो dry shampoo इस्तमाल कर सकती है रात में सोने से पहले dry shampoo इस्तमाल करने से या scalp से निकलने वाले अत्रिक तेल को सोक लेता है जब आप सुबा अपने बालों को देखेंगे तो बांसी नजर आएंगे कंडिशनर का सही उप्योग ड्राय और फ्रिजी बालों से छुटकारा पाने के लिए बाल धोने के बाद कंडिशनर का उप्योग किया जाता है यह आपके बालों को मौस्चराइज करता है और उन्हें लजने से रोपता है कंडिशनर का चुना करते वक्त उसमें पाए जाने वाले इंग्रेडियन्स का पर ध्यान रखें इस बात का ख्याल रखें क्या यह आपके बालों के लिए उप्यूगत है या नहीं वही बालों में कंडिशनर लगाने के बाद घर्मियों में आपके बाल हेल्दी रहे इसके लिए नियाचिरों इंग्रेडियन्स से भी बने हेर पेक का इस्तफाल करें बालों को नियमित करवाएं ट्रिमिंग कई महलाएं अपने बालों को साल में एकवर कटवाती हैं य 아ा कि आप अपने बालों को लेंत को गम नहीं करा चाती तो कोई बाद नहीं आप चाहे तो सिर्प ड्रीमिंग करवा आलग कि आप अपने बालों को लेंद को गम नहीं करा चाहती तो कोई बात नहीं, आप चाहे तो सिर्फ ट्रीमिंग करवा सकती हैं। दो मुहें बाल हेल्दी बालों को ना सिर्फ नुक्सान पहुंचाते हैं, बलकि इन पर प्रोडक्ट का भी असर नहीं होता है। ऐसे में बेहतर ही कि ट्रीमिंग करवाएं और दो मुहें बालों को हटा दें। इससे आपके बाल जल्दी बढ़ेंगें और हेल्दी रहेंगे। ऐसे में बालों को खराब ना करें। या आपके बालों को डैमेज कर सकता है। अगर आपको इसकी जरुत पड़ती है, तो इसका उप्योग करने से पहले इसका उप्योग करते वक्त मात्रा का ध्यान जरूर रखें। या आपके बालों को गर्मी की विजय से होने वाले नुकसान से ना सिर्फ बचाएगा बलकि फ्रीजी और ड्राइज जैसे अने समेशाओं से छुट करा दिलाएगा। बालों के लिए कॉटन कपड़ों का करें इस्तेमाल। चिलचलाती दूप में जब भी आप बाहर निकले तो अपने बालों को हैट से कवर करना ना बोले। हाला कि हरवक टाइट हैट अपने सिर्फ लगाने से आपको दर दिया फिर पसीना हो सकता है। इसे बहतर है कि आप कॉटन स्कार को रैप कर ले। गरमियम कॉटन कपड़ा बालों को ना सिर्फ जूप से बचाएगा बलकि इसे पसीना भी नहीं आएगा। ओइली स्केल्फ है तो बहतर है कि आप अपने सिर्फ कॉटन कपड़े से रैप कर ले।